हेलो गाइस, तो मैं हूं श्याम और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel cook with chef Shyam. तो चलिए मैं लेके आ गया हूं आप लोगों के बीच एक बहुत ही बढ़िया आलू की रेसिपी जो कि है chatpate aloo. तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं और आप देख लीजिए कि किन किन चीज़ों की हमें आवश्यकता पड़ेगी और आगे मैं आपको बताऊंगा भी। तो मेरे पास नॉन स्टिक पैन नहीं है, तो मेरे पास अभी फ़िलहाल नहीं है, तो मैं इस पैन को मैं नॉन स्टिक बनाऊंगा। तो चलिए हम इसको नॉन स्टिक पहले बनाते हैं। एक चीज़ आप ये भी सीख लेंगे कि कैसे नॉन स्टिक बनाया जाता है किसी भी पैन को। तो उसके लिए आपको पैन को पहले गर्म करना है। हल्का सा गर्म होने के बाद से उस पर डालना है आपको ऑयल, और ढेर सारे ऑयल डालने के बाद जैसे वो अच्छे से एकदम गर्म हो जाए, ये आपका नॉन स्टिक पैन रेडी हो जाएगा। और फिर हमें क्या करना है कि इस ऑयल को निकाल लेना है। अभी यहाँ पे हमें इस पैन में उतना ही ऑयल रखना है जितना हमें ज़रूरत है। तो मैंने दो टेबल स्पून के आसपास मैंने ऑयल यहाँ पे छोड़ दिया है। फिर मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ बड़ी वाली होल लाल मिर्च एक, और यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ जीरा और कुटा हुआ धनिया। उसको मैंने क्रश करके डाला है यहाँ पे धनिए को, और इसको भी हम अच्छे से हल्का सा इसको भून लेंगे। और उसके बाद से हम यहाँ पे डालेंगे बारीक कटा हुआ, बारीक एकदम चॉप किया हुआ लहसुन एक चम्मच, और इसी का आधा हम डालेंगे अदरक, वो भी एकदम बिल्कुल चॉप। और इसको भी हम अच्छे से एकदम भून लेंगे कि जब तक ये हल्का ब्राउन कलर का ना हो जाए। और उसके बाद से हम यहाँ पे ऐड करेंगे ग्रीन चिली। ग्रीन चिली मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ दो से तीन मैं यहाँ पे ग्रीन चिली डालूंगा। आप अपने स्पाइसी के अनुसार कितना आपको स्पाइसी खाना है उस हिसाब से आप ग्रीन चिली डालिए। मैं यहाँ पे तीन डाला हूँ चॉप करके, और इसको भी हम अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। और फिर हम डालेंगे यहाँ पे थोड़े से मसाले, जो कि ज़्यादा मसाले इसमें डालना नहीं है, chatpate aloo हैं तो हम यहाँ पे डालेंगे बस थोड़ी सी हल्दी। हल्दी मैं एकदम थोड़ा सा डाल रहा हूँ। और यहाँ पे मैं डालूँगा सॉल्ट। सॉल्ट यहाँ पे दो सॉल्ट डाल रहे हैं हम यहाँ पे। ये वाला जो है अभी जो मैंने डाला ये ब्लैक सॉल्ट है और एक रेगुलर सॉल्ट, दोनों हम मैंने यहाँ पे डाला है। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करने के बाद से हम यहाँ पे डाल देंगे बॉयल किए हुए आलू। मैंने पहले इसको बॉयल करके और इसको अच्छे से काट करके, ये जो साइज आप देख रहे हैं इस साइज के आपको काट लेना है। और मैं आपको बता रहा हूँ कि परफेक्ट आलू काटने के तरीके कि कैसे आलू को ऐसे बॉयल होने के बाद से काटा जाए। तो आपको क्या करना है कि आलू को बॉयल करना है, एकदम ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है और अच्छे से जैसे ही हमारे आलू थोड़े से एकदम पक गए उसको निकाल लेना है, उसको पानी में नहीं रखना है, गर्म पानी में। और उसको निकालने के बाद से उसको आप फ्रिज में रख दीजिए ताकि वो हार्ड हो जाए। और हार्ड होने के बाद से उसको जब पील करके आप काटोगे तो आपका जो आलू है एकदम बढ़िया से ऐसे कटेगा। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे तो आपके जो आलू है बिल्कुल ऐसे ही दिखेंगे। और देखिए आलू डालने के बाद से इसको हम अच्छे से एकदम टॉस करेंगे ताकि जो हमारा आलू है वो एकदम अच्छे से गर्म हो जाए। उसके बाद से हमें बस तीन चीज़ें डालनी है, वो है धनिया, चाट मसाला और लेमन। लेमन आपको डालना है गैस का फ्लेम बंद करने के बाद और उसको अच्छे से एकदम मिक्स कर लेना है। आपकी जो ये रेसिपी है chatpate aloo बिल्कुल एकदम रेडी हो चुका है। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को और कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो लाते रहता हूँ। तो चलिए अब कर लेते हैं इसकी टेस्टिंग, क्योंकि ये जो आलू है इसको देख करके रहा नहीं जा रहा है। और तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching this video.